ब्रेक के बार आपका स्वागत है जिला बिलासपर पुलिस की सुरक्षा शाखाव विशेश अनिवेशन इकाई की सियूख टीम ने बस सवार ब्यक्तिक से 49.35 ग्राम हिरोईन चिटा ब्रामत किया है बिलासपर पुलिस की सुरक्षा शाखाव विशेश अनिवेशन इकाई की सियूख टीम ने बस सवार ब्यक्तिक से लगभग 40.35 ग्राम हिरोईन चिटा ब्रामत किया है संयूख टीम ने आरोपी विक्ति को ग्रिफतार कर अगामी कारवाई हेतु सदर्थाना को सौप दिया है जानकारी के अनुसार सुरक्षा शाखा के प्रभारे मुख्य आरक्षी सुरिंदर कुमार की अगुवाई में बिलासपुर के साथ के नौनी के पास चंडिगड मनाली नेशनल हाईवे पर यातायात जांच के लिए नाका लगाया गया था इस दौरान चंडिगड से जंडूता जा रही हिमाचल पत परिवहन निगम की एक बस को जांच के लिए इशारा कर सड़क किनारे रोका गया उसमें हिरोईन पाई गी बरामद चिक्टे को टीम ने अपने पास रख इलेक्टरोनिक तराजू से वजन करने पर उसका वजन 49.35 ग्राम पाया गया आरुपी वेक्तिक की पहचान असरियाल पुत्र लालदीन जिला कुलू के रूप में हुई है DSP बिलासपूर संजे शर्मा ने बताया कि गस्ट के दुरान पुलिस की सुरक्षा साखा वा विशेश अनिवेशन की टीम ने बस सवार यातरी से चिटा वरामद किया आगामी कारवाई के लिए उसे आदालत में पेश किया जाएगा और पुलिस आरुपी से चान बीन कर रही है कि वो कहां से चिटा लेकर आया और कहां लेकर जा रहा था पिछले कल 11 जून को हमारी स्कूर्टी ब्रांच और SIU की स्पेसिल टीम है उन्होंने एक नाका लगाया हुआ था नौनी चौक के तो राद करीब बौने दस बजे एक HRTC की बस जो चंडिगर से ब्रास्पर की तरफ आ रहे थी उसको इंटरसेप्ट किया और जब बस की चेक में शुरू की तो एक स्वारी जो बस के अंदर माजूद थी वो पुलिस को देखके घवरा गई जो एक युबग था करीम 19 साल का तो शक होने पे जो है वो उसको नाम पता जो पुचा गया तो उसने प्रानाम जो है वो अजरायल बताया और निवासी ज आप शुत रहें जो उसको सीट से खड़ा होने के लिए घागया तो उसने का प्याना काली कि लेकिन जो खड़ा हुआ तो जो जो सीट पे वैठा हुआ था वहा जो है एक स्वेज रंग का पलतीर का अधावा जो फाफा जो जो सको चैक किया पुलिस पार्टी ने तो उसमे इस नदर्व में धारा 21 एंड़ी पेंट के इंतर गई है और उक्रोक्त व्यक्ति को जो है वो क्रिक्तार कर दिया गया है जिसे आज नेले में पेश किया जाएगा और इसमें जो भी आगामी कारवाई है की जाएगी इसका पुलिस रुमान प्राप्त करके जो है हम आगे तकी इसको बढ़ाएंगे कि इसने कहां से नुशियले पदार जो है वो लाया था और कहां इसको सप्लाई कर रहा था और इस स्मग्लिंग में इस गोरफ धंदे में उसके सहाधार को और कौन से है जिलाकुल इसने इस साल यह भी काफी मामले जो है वो टेके और दूस